दोस्तों, आज हम आपको एक तांत्रिक की कहानी सुनाने जा रहे हैं। बहुत अच्छी कहानी है, मुझे बहुत पसंद आती है कहानी, आपको भी खूब पसंद आएगी। अगर कहानी पसंद आएगी तो आप इसे शेयर जरूर करिएगा। कहानी बहुत ही अच्छी है। दोस्तों, एक गांव में एक पति पत्नी रहा करते थे। पत्नी तंत्र विद्या को खूब मानती थी, वो काले जादू में खूब विश्वास करती थी, परंतु पति उससे उल्टा था। उसे तंत्र विद्या पर बिल्कुल भरोसा नहीं था। वह तंत्र मंत्र भूत प्रेत इन सब चीजों पर बिल्कुल विश्वास नहीं करता था। उसे लगता था कि ये लोगों का वहम है। और पत्नी हर दिन किसी न किसी तांत्रिक को ले आती, कहीं जहां तंत्र विद्या होता वहां चली जाती। पति इस बात से काफी नाराज रहता था। एक दिन पति ऑफिस गया हुआ था और पत्नी ने एक काले जादू करने वाले को अपने घर पर बुला लिया और जादू टोना शुरू कर दिया। जब उसका पति ऑफिस से लौट कर आया तो उसने देखा कि घर का पूरा वातावरण चेंज है, माहौल चेंज है, तंत्र विद्या चल रही है, होम हवन चल रहा है। उसे काफी गुस्सा आया। उसने उस तांत्रिक को धक्के मारकर घर से निकाल दिया और कहा कि अगली बार तुम यहां नहीं आओगे, मेरी पत्नी से नहीं मिलोगे, अगर तुम मिलोगे तो मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। इस पर तांत्रिक ने उससे कहा कि तू क्या मुझे जान से मारेगा, अब मैं तुझे जान से मार दूंगा, कुछ ही दिनों में तेरी मौत पक्की है। यह कर कर तांत्रिक वहां से चला गया। कुछ दिन बाद संयोग ऐसा हुआ कि उसका पति काफी बीमार रहने लगा। धीरे धीरे उसकी हालत बहुत ही खराब हो गई। उसे अस्पताल में एडमिट कर दिया गया। डॉक्टरों ने खूब जांच पड़ताल की पर कोई बीमारी सामने नहीं आई। डॉक्टर काफी परेशान हो गए। उसमें से एक डॉक्टर खूब होशियार थे। उन्होंने उसके घर वाले को बुलाया और कहा कि कोई ऐसी घटना बताओ जो इसके साथ घटी है। सब लोगों ने अलग अलग घटना बताई। उसकी पत्नी की जब बारी आई तो उसकी पत्नी ने कहा कि मेरे पति तंत्र विद्या को नहीं मानते हैं, एक तांत्रिक ने इन पर कोई काला जादू कर दिया है, श्राप दिया है, इनकी मौत हो जाएगी, इसीलिए ये काला जादू इन पर असर कर रहा है। डॉक्टर ने कहा ठीक है, मैं देखता हूं। यह कहकर वह मरीज के पास चला गया। डॉक्टर ने उसके पति को कहा कि मैं उस तांत्रिक को ढूंढ लूंगा, मैं कोशिश करूंगा कि तांत्रिक तुम्हें ठीक कर दे। ऐसा कर कर डॉक्टर वहां चला गया। कुछ दिन बाद डॉक्टर वापस घूम कर आया, लौटकर, और उसने उस मरीज से, उसके पति से कहा कि मैं उस तांत्रिक को ढूंढ लिया। वह तांत्रिक तुम्हें ठीक करने के लिए एक मंत्र बताया है और साथ में कुछ जड़ी बूटी दी है जिससे तुम ठीक हो जाओगे। उस डॉक्टर ने उसे जड़ी बूटी खिलाई और मंत्र पढ़ना शुरू कर दिया। कुछ देर बाद उसे जोर की उल्टी हुई। उल्टी होने के बाद वह बेहोश हो गया।
होश में आने पर डॉक्टर ने उसे बताया कि तुम्हारे पेट के अंदर छिपकली के अंडे चले गए थे। जब उस तांत्रिक ने तुम पर जादू किया तो तुम पर कुछ छिड़क दिया था, जिसके कारण तुम्हारे पेट के अंदर छिपकली प्रवेश कर गई थी और वह मर चुकी थी। इसी के कारण तुम्हारी मौत हो रही थी। अब तुमने जब उल्टी किया तो छिपकली बाहर आ गई है। उसने दिखाया उस उल्टी में छिपकली मरी पड़ी थी। अब मरीज धीरे धीरे ठीक होने लगा। जब ठीक हो गया तो उसने डॉक्टर का खूब आभार व्यक्त किया, कहा कि आपने मुझे बचा लिया उस तांत्रिक से, वरना मेरी मौत पक्की हो जाती। डॉक्टर ने कहा, नहीं, तुम बिल्कुल गलत सोच रहे हो। मैं उस तांत्रिक से कभी मिला भी नहीं, उस तांत्रिक को मैं जानता भी नहीं। मैंने तो तुम्हें सिर्फ ठीक करने के लिए झूठ बोला था। तुम्हारे मन के अंदर एक वहम बैठ गया था जो तुम्हें मौत के करीब ले जा रहा था। मैं चाहता था कि तुम्हारा वहम तुम्हारे मस्तिष्क से निकल जाए। वहम अगर मनुष्य पाल बैठे तो उसे हर जगह कुछ न कुछ बुरा ही दिखाई देता है। अगर आप में से कई लोग ऐसे होंगे जो कभी ऐसी जगह गए होंगे जहां आपको पता हो कि यहाँ भूत रहते हैं या यहाँ किसी की मौत हो चुकी है, उसकी आत्मा भटकती है, तो आपको वहां कुछ ज्यादा ही डर लगता होगा, कुछ अधिक डर लगता होगा। और रात में तो आपको ऐसा लगता होगा कि यहाँ कोई है या आसपास कोई है, आपकी खुद की परछाई आपको डराएगी। दोस्तों, मस्तिष्क में बैठा डर इंसान को और भयभीत करता है। यह मोरल कहानी है, आपको अगर पसंद आई होगी तो आप इसे शेयर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं चाहूंगा कि आपको हर दिन एक नई कहानी मिले। तब तक के लिए हमें आज्ञा दें। धन्यवाद।